हाई मैं संगीता पटेल कब गलॉफ कुछ राग बेंस्ट्रोल कब क्यों यूज़ करना चाहिए तो सबसे पहले मेंस्ट्रोल कब यूज़ करने के लिए एक रीजन चाहिए और रीजन यह है कि अगर हम मेंस्ट्रोल कब इस्तेमाल करते हैं तो हमारी यूटिय इंफेक्शन य कि मेंस्ट्रोल डेज के अंदर भी हमें कोई भी एक्टिविटी करने के लिए कहीं भी रोक नहीं आएगी मतलब हम स्विमिंग कर सकेंगे साइक्लिंग कर सकेंगे और मेंली हम वाक करेंगे रन करेंगे तो हमारा जो डिसकंफर्ट लेवल है जब हम सानिटरी पैट पहनते या कपड़ा पैंते वो चला जाएगा और infection तो नहीं होगा इसके अलावा हमें हमारा भी करतव यह बनता है कि हम इस प्रिथवी पर कच्रा न डाले या ऐसी कोई product न डाले जो इस परियावरन को हाम करें तो हम अगर इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में हम एवरी यर 12.3 billion used sanitary pads का कच्रा डालते हैं जो कि decompose होने में 500-800 साल लगते हैं और अगर उससे एक step आगे जाके बात करें तो जो हम menstrual days के अंदर कपड़ा यूज करते हैं उससे वाश करते हैं या reusable pads या reusable panties अगर हम इस से wash करते हैं तो उसके लिए हम every month 5830 gallon water का इस्तेमाल करते हैं अभी आप सोचो कि इतना सारा पानी आज की डेट में अभी जब पानी की shortage है तो हम इतना सारा पानी इस्तेमाल करते हैं वह future में कहां जाके रुकेगा तो हमारा करतव यह है कि अगर हम menstrual cup इस्तेमाल करते हैं तो एक menstrual cup 10 साल चलता है तो यह reusable है, economical है और eco friendly भी है, health के लिए भी अच्छा है तो हम क्यों menstrual cup इस्तेमाल नहीं करते हैं बस इतना ही ना कि हमें उसके बार में ज्यादा समझ नहीं है तो menstrual cup medical grade silicon का बना हुआ है, health के लिए एकदम अच्छा है, परियावरन के लिए भी अच्छ कोई कच्रा आता है जो परियावरन को नुक्सान करेगा, तो हम menstrual cup क्यों इस्तेमाल नहीं करते हैं, यह कोई plastic नहीं है, यह जो हम surgery में इस्तेमाल करते हैं, हमारे body के अंदर जो organs implant करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो medical grade silicon का बना हुआ होता है, तो please सारी जो भी बाहर से ज क्यों हमें कोई problem नहीं होगी, वो खास जाने, और यह सारी अगर जान करी आपको चाहिए, तो हमारे दूसरे रिल्स जरूर देखें, तैंक्यू सो मच, जाई हिंद, जाए मानवताय नमा